परिच्चय हलो राधा, तुम कहां से आ रही हो? मैं 3D फिल्म देखने सिनमा हॉल गई थी 3D फिल्म वो क्या होती है? 3D का अर्थ है 3 विमिया इस तरह की फिल्म देखने के लिए हमें विशेश एनक पहननी पड़ती है 2 विमिया आकृती और 3 विमिया आकृती में क्या फर्ख है? आओ, इस पार्ट में मैं तुम्हें 2 विमिया और 3 विमिया आकृतियों के बारे में बताती हूँ उद्देश्य इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे द्वी विमिय और त्री विमिय आकारों को परिभाशित करना त्री विमिय वस्तों के भिन्य द्रिश्य दिखाना बहु फलक को समझना ओलर सूत्र की अवधारना को समझना द्वी विमिय आकार इन आकारों को देखो द्वी विमिय आकार है इनमें सिर्फ दो मापे हैं लंबाई और चौडाई तुम्हारा मतलब है कि हम अपनी नोटबुक में जो भी आकार बनाते हैं वो सभी द्वी विमिय है हाँ, तुम सही हो वो सभी आकार जिन ही हम कागस पर चित्रत कर सकते हैं और जिन में दो मापे होती हैं उन्हें द्वी विमिय आकार कहते हैं वर्क, आयत, त्रिभुज, वृत, इत्यादी द्वी विमिय आकारों के उधारन हैं त्रिभिमिय आकार त्रिभिमिय आकार क्या है? कोई भी ठोस वस्तू जिसमें तीन मापें लंबाई, चोड़ाई और उचाई हो उसे त्रिभिमिय वस्तू कहते हैं इन घणाभों को देखो इनमें लंबाई, चोड़ाई और उचाई है अतह ये त्रिभिमिय आकार है बेलन, शंको इत्यादी भी त्रीविम्या आकार है दिभिन आकार रीता, आओ एक खील खेले तुम द्वीविम्या और त्रीविम्या आकारों के बारे में जानती हो मैं तुम्ही कुछ आकार दिखाऊंगी और तुम मुझे उनका नाम और प्रकार बताऊगी ठीक है, मैं तयार हूँ ये देखो, ये सभी आकार है अब एक एक कर तुम्हें इन सभी के नाम और इनके आकार बताने है ये एक वर्ख है और ये द्वीविम्या है ये शंकु है और ये त्रीविम्या है ये बेलन है और ये भी त्रीविम्या है ये त्रिभुज है और ये द्वेविम्या है ये घण है और ये त्रेविम्या है ये वृत है और ये द्वेविम्या है ये घणाब है और ये त्रेविम्या है और ये है क्या ये गोला है? हाँ, ये गोला है और ये त्रेविम्या है वा, रीता, तुम बहुत तेजी से सीख रही हो मुझे नाकारों के बारे में और अधिक जानना है आओ, तो फिर हम आगे बढ़ते हैं रीता, इस तंबू को देखो ये दो आकारों से बना है क्या तुम उन दोनों आकारों के नाम बता सकती हो? हाँ, मैं आकारों के नाम बता सकती हूँ इसमें एक शंकू है और दूसरा बेलन है सही, इसी तरहा हमारे पास एक आईस्क्रीम है हम देख सकते हैं कि आईस्क्रीम का कोन एक अर्ध गोले से घिरा हुआ शंकू है 3D आकारों के द्रिश्य जीता, क्या तुम जानती हो कि त्री विम्या आकार विभिन स्थानों से भिन भिन दिखते हैं? कैसे? हमारे घर को देखो, इसके कई द्रिश्य हो सकते हैं ये घर का पार्शव द्रिश्य है ये घर के सामने का द्रिश्य है और ये घर के उपर का द्रिश्य है इसी प्रकार इस इट के भी कई द्रिश्य हो सकते हैं उपर का द्रिश्य, पार्शव, द्रिश्य और सामने का द्रिश्य, फलक, किनारे और शीश. इस घं को देखो, ये घं का एक फलक है, ये घं का किनारा है और ये घं का शीश है. किनारा एक रेखा खंड होता है, जहां फलक मिलते हैं, शीश वे बिंदु हैं, जहां किनारे मिलते हैं. बहु फलक, क्या तुम जानती हो, कि उस ठोस को क्या कहते हैं, जिसमें समतल फलक, किनारे और शीश हों? नहीं, ऐसे ठोस को बहु फलक कहते हैं, ये सभी ठोस बहु फलक हैं. क्या ये वस्त्वे बहु फलक हैं? नहीं, ये बहु फलक नहीं है. तुम सही हो, ये बहु फलक नहीं है, क्योंकि इनकी फलक समतल नहीं है. सम बहु फलक यदि प्रत्येक शीश पर समान फलक मिलें, तो उस बहु भुच को सम बहु फलक कहते हैं. घण एक सम बहुफलक है क्योंकि प्रत्यक शीष पर तीन फलक मिलते हैं जीता हमारे पास बहुफलक परिवार के दो महत्पूर्ण सदस्य हैं ये है प्रिज्म और प्रिरामेड हम कहते हैं कि एक बहुफलक प्रिज्म होता है जब उसका आधार और उपरी सिरा सर्वा गसम बहुफुच हो तथा उसके अन्य फलक अर्थात पार्शव फलक समानतर चतर भुच के आकार के हो इसके दूसरी ओर एक पिरामेड वो बहुफलक होते हैं जिसका आधार कितनी भी भुचाओं वाला एक बहुफुच होता है तथा इसके पार्शव फलक एक शीर्ष वाले त्रिभुच होते हैं यदि आप एक बहुफुच के सभी कोणों या शीर्षों को एक ऐसे बिंदू से मिला दें जो उसके तल में ना हो तो आपको पिरामेड का एक मौडल प्राप्थ हो जाएगा यदि F फलक की संख्या, V शीर्षों की संख्या और E किनारों की संख्या हो तो ओलर का सूत्र है F प्लस V माइनस E is equal to 2 ये सूत्र किसी भी बहुफलक के लिए सत्य है यदि शीर्षों और किनारों की संख्या दी हुई हो तो हम बहुफलक के फलकों की संख्या ओलर सूत्र के प्रयोग से ग्याद कर सकते हैं और यदि किसी बहुफलक के फलकों और शीर्षों की संख्या दी गई हो तो क्या हम किनारों की संख्या ग्याद कर सकते हैं सारांच आईए हमने जो कुछ सीखा है उसी संश्रीप में दोहराए बीविम्य यानी 2D और त्रीविम्य यानी 3D वस्त्वों को पहचानना वस्त्वों में छीपे विभिन्न आकारों को पहचानना 3D वस्त्वों का भिन्न स्थानों से भिन्न द्रिश्य होता है किसी बहु फलक के लिए F प्लस V माइनस E is equal to 2D जहां F फलक की संख्या, V शीर्षों की संख्या और E किनारों की संख्या को प्रदर्शित करता है इस संबंद को Euler सूत्र कहते हैं जहां F अ कर्फों कि संख्या धन्यद आड़क़् प्लस V सूत्र को